बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा छः सामाजिक अध्ययन के अंतर्गत सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन विषय का पांचवा अध्याय पंचायती राज। हम आपको बताएंगे बच्चों इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर। ध्यान रहे बच्चों, एक बार पाठ को जरूर से जरूर पढ़ लें, इससे ये होगा कि जो आपको यहाँ पर प्रश्नों के उत्तर बताए जाएंगे उन्हें आप अच्छे से समझ पाएंगे। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए शुरू कर लेते हैं, जान लेते हैं प्रश्नों के उत्तर अभ्यास प्रश्न उत्तर में। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले जानते हैं यहाँ पर पाठ के अंतर्गत पूछे गए प्रश्न और उनके उत्तर। आप समझते हैं ना, पाठ के अंतर्गत पूछे गए प्रश्न मतलब आंतरिक प्रश्न, या आप कह सकते हैं कि जो पाठ में बीच बीच में कुछ प्रश्न पूछे होते हैं। तो सबसे पहला प्रश्न है यहाँ पर, ग्राम सभा क्या होती है? तो क्या आप जानते हैं बच्चों, आपने पाठ पढ़ा होगा ग्राम सभा क्या होती है। आपको ये प्रश्न देखने को मिलेगा 50 नंबर पेज पर, यानी कि आप अपनी किताब के 50 नंबर पेज पर देखें, ठीक इसी प्रकार का आपको एक प्रश्न देखने को मिलेगा। और उत्तर में क्या लिखेंगे आप? उत्तर लिखेंगे, किसी पंचायत क्षेत्र में रहने वाले सभी वयस्कों, वयस्क क्या होता है, 18 वर्ष की आयु से ऊपर के सभी व्यक्ति, ठीक है। तो किसी पंचायत क्षेत्र में रहने वाले सभी वयस्कों की जो सभा होती है उसे क्या कहते हैं, ग्राम सभा। कोई भी व्यक्ति जिसकी आयु 18 वर्ष या उससे ज़्यादा हो, जिसे वोट देने का अधिकार प्राप्त हो और जिसका नाम गांव की मतदाता सूची में हो, वह ग्राम सभा का सदस्य हो सकता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप अपना उत्तर लिख सकते हैं, ग्राम सभा क्या होती है। अगला प्रश्न है बच्चों, दूसरा प्रश्न यहाँ पर, ग्राम सभा की बैठक में अब तक कौन सी समस्याओं पर चर्चा हो चुकी थी, उनके किस तरह के हल सुझाए गए। और ये प्रश्न भी आपको देखने को मिलेगा, 50 नंबर पेज पर देख सकते हैं आप अपनी किताब के। उत्तर में लिखेंगे बच्चों, ग्राम सभा की बैठक में निम्नलिखित समस्याओं पर चर्चा हुई, और हेडिंग डाल देंगे। हेडिंग डाल के लिखें आप, नंबर 1, गांव को मुख्य सड़क से जोड़ने वाली सड़क की मरम्मत पर होने वाले खर्च का ब्यौरा दिया गया। नंबर 2, गांव में पानी की कमी। आगे यहाँ पर समस्याओं के बारे में, तो समस्याओं के हल के लिए निम्नलिखित सुझाव दिए गए। नंबर 1, सुरु नदी का पानी पाइप से लाकर गांव में एक बड़ी टंकी में भरना, जिससे पानी की आपूर्ति बढ़ जाएगी। नंबर 2 लिख सकते हैं, हैंडपंप को और गहरे कर लेना और कुओं को साफ करना। नंबर 3, जल संवर्धन विकास कार्यक्रम यानी कि वाटर शेड प्रारंभ करना। और चौथा लिखेंगे आप, नालों पर चेक डैम यानी छोटे छोटे बांध और टंकियां बनाना। तो इस प्रकार से आप लिख सकते हैं अपने इस दूसरे प्रश्न का उत्तर। ये आपका यहाँ पर दूसरा प्रश्न है बच्चों, जो आपको 50 नंबर पेज पर देखने को मिलेगा। और उत्तर आप ठीक इस प्रकार से लिखें, इसे अच्छे से याद भी करें। इसके बाद बच्चों ये है आपका तीसरा प्रश्न, और यहाँ पर पूछा है, ग्राम सभा में गरीबी रेखा के नीचे आने वाले परिवारों की जो सूची निर्धारित हो रही थी, क्या उसमें कोई गड़बड़ी थी? यदि हाँ तो वह गड़बड़ी क्या थी?
और आप देख सकते हैं इस प्रश्न को, ये प्रश्न मिलेगा आपको 52 नंबर पेज पर, यानी कि आप अपनी किताब के बावन नंबर पेज पर देखें, इस प्रकार का आपको एक प्रश्न देखने को मिलेगा। उत्तर में आप लिख सकते हैं बच्चों, ग्राम सभा में गरीबी रेखा के नीचे या गरीबी रेखा से नीचे आने वाले परिवारों की सूची में निम्नलिखित गड़बड़ी थी। और यहाँ पर आप हेडिंग डाल के लिख सकते हैं। नंबर एक, गरीबी रेखा से नीचे आने वाले परिवारों की सूची में नटवर का नाम शामिल था, जबकि उसने अभी ही एक रंगीन टीवी खरीदा था और उसके बेटे ने एक नई मोटरसाइकिल बेची थी। आप देख सकते हैं यहाँ पर, आप जो है उसके बेटे ने यहाँ पर लिखेंगे, उसके बेटे ने एक नई मोटरसाइकिल भेजी थी, ठीक है। तो इस प्रकार से उसके बाद दूसरा लिख सकते हैं आप, बिरजू के पास काफ़ी ज़मीन थी, फिर भी बिरजू का नाम गरीबी रेखा से नीचे आने वाले परिवारों की सूची में शामिल था। और इसके बाद तीसरा पॉइंट लिख सकते हैं आप, ओम प्रकाश एक गरीब मजदूर था, उसके पास बिल्कुल भी ज़मीन नहीं थी, वह मुश्किल से अपना गुजारा चला पाता था, परंतु उसका नाम इस सूची में नहीं था। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं बच्चों, कई सारी गड़बड़ियां थी यहाँ पर। आपके प्रश्न के हिसाब से यहाँ पर क्या पूछा है कि ग्राम सभा में गरीबी रेखा से नीचे आने वाले परिवारों की जो सूची निर्धारित हो रही थी उसमें क्या गड़बड़ी थी, यदि हाँ तो वह गड़बड़ी क्या थी। तो आप यहाँ पर उत्तर में आप लिख सकते हैं, ये दो तीन प्रकार की यहाँ पर जैसे बता रखी हैं, ये सारी गड़बड़ियाँ इस सूची में शामिल थी। इसके बाद चौथा प्रश्न आता है बच्चों, सरोज ने सूरजमल से बोलने के लिए कहा, फिर भी वह चुप क्यों रहा। और ये प्रश्न भी आपको मिलेगा 52 नंबर पेज पर। और उत्तर में लिखेंगे आप, सरोज के उकसाने पर भी सूरजमल इसलिए चुप रहा क्योंकि अमीर चंद के पास बहुत सारी जमीन थी, वह एक जमींदार था, वह अमीर चंद से डरता था, तो इसी डर के मारे वह कैसे रहा, चुपचाप। तो यहाँ पर चौथा प्रश्न आप देख सकते हैं और इसका उत्तर आप लिख सकते हैं बच्चों। पांचवा प्रश्न आता है आपका, क्या आपने ऐसी अन्य घटनाएं देखी हैं जहां लोग अपने लिए ही बोल नहीं पाते? आपके अनुसार ऐसा क्यों होता है? इंसान को बोलने से कौन सी चीज़ रोकती है? और ये नंबर कहाँ पर मिलेगा आपको ये प्रश्न बच्चों? ये मिलेगा आपको 53 नंबर पर, यानी कि तिरपन नंबर पेज आप अपनी पाठ्य पुस्तक के देख सकते हैं। इस प्रकार का आपको एक प्रश्न देखने को मिलेगा। उत्तर में आप लिख सकते हैं, हमारे आसपास अनेक ऐसी घटनाएं घटती रहती हैं जिसमें लोग अपने लिए बोल नहीं पाते हैं। लोग अपने लिए इसलिए नहीं बोल पाते हैं क्योंकि उनकी समाज में स्थिति कमज़ोर होती है। वे आर्थिक, सामाजिक और शैक्षिक तीनों रूपों में कमज़ोर होते हैं, जिसके कारण वे किसी भी विपरीत स्थिति का मुकाबला करने की स्थिति में नहीं होते हैं। इसलिए वे किसी भी प्रकार के झगड़े से बचने के लिए ऐसा करते हैं। ठीक है, तो अपनी कमजोरी के कारण बच्चों आप ध्यान दें, अपनी कमजोरी के कारण व्यक्ति अपने ही लिए भी नहीं बोल पाते। तो इस प्रकार से आप लिख सकते हैं उत्तर में। अगला प्रश्न है यहाँ पर, हरदास गांव या ग्राम पंचायत में क्या क्या निर्णय लिए गए, हरदास ग्राम पंचायत में क्या क्या निर्णय लिए गए। और ये प्रश्न आपको मिलेगा 53 नंबर यानी कि तिरपन नंबर पेज पर, आप देख सकते हैं अपनी किताब के। उत्तर में आप लिखेंगे हरदास ग्राम पंचायत में निम्नलिखित निर्णय लिए गए और हेडिंग डाल देंगे। इसके बाद लिखेंगे नंबर एक निर्णय, एक कुआं साफ कराने तथा दो हैंडपंपों को गहरा कराने का निर्णय लिया गया ताकि गांव को बिना पानी के रहना ना पड़े। दूसरा निर्णय था बच्चों, ग्राम पंचायत खंड विकास अधिकारी से बात करके जल संरक्षण की योजना पर अधिक जानकारी इकट्ठा करेगी। ठीक है, तो यहाँ पर आप जो है अपने इस प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं। अगला प्रश्न आता है बच्चों सातवां, क्या आपको लगता है कि ये निर्णय लेने जरूरी थे, अगर थे तो क्यों? और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है 53 नंबर यानी कि तिरपन नंबर पेज पर आप इस प्रकार का प्रश्न देख सकते हैं जो यहाँ पर सातवां प्रश्न है। उत्तर में लिखेंगे हरदास ग्राम पंचायत में ये निर्णय लेना जरूरी था क्योंकि गांव के लोगों के सामने पानी की ही समस्या सबसे बड़ी थी, अतः सबसे पहले उसी समस्या को हल करने का निर्णय लिया गया। आई बात समझ में? तो इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। सातवां प्रश्न है ये आपका और उसका उत्तर। आठवां प्रश्न, और आठवें प्रश्न में पूछा है ऊपर दिए गए विवरण में से एक प्रश्न बनाइए जो अगली ग्राम सभा की बैठक में लोग पंचायत से पूछ सकते हैं। और ये प्रश्न आपको मिलेगा 53 नंबर पेज पर और उत्तर लिखेंगे हरदास ग्राम पंचायत की अगली बैठक में लोग निश्चित रूप से जल संवर्धन विकास कार्यक्रम से संबंधित योजना के विषय में प्रश्न पूछ सकते हैं। ठीक है, तो ये आपका प्रश्न है बच्चों और ये आपका उत्तर। इसके बाद बात करते हैं यहाँ पर पाठ के अंत में पूछे गए प्रश्न और उनके उत्तर। तो पाठ के अंत में आपने पाठ तो पूरा पढ़ ही लिया होगा, उसके लास्ट में आप देख सकते हैं कुछ प्रश्न होंगे। पहला प्रश्न होगा, हरदास गांव के लोग किन समस्याओं का सामना कर रहे थे, उन्होंने अपनी समस्याएं सुलझाने के लिए क्या किया? उत्तर में लिखेंगे आप, उत्तर लिखेंगे हरदास गांव के लोग निम्नलिखित समस्याओं का सामना कर रहे थे। और आप पाठ में पढ़ सकते हैं क्या क्या समस्याएं थी उनकी। नंबर एक, गांव में पानी की कमी की समस्या बढ़ रही थी, हैंडपंपों का पानी जमीन में बहुत नीचे चला गया था। और दूसरा लिख सकते हैं गांव की गरीबी रेखा के नीचे आने वाले परिवारों की सूची में गड़बड़ी थी। इन समस्याओं के हल के लिए निम्नलिखित निर्णय लिए गए और आप हेडिंग डाल के लिख सकते हैं यहाँ पर। नंबर एक, गांव के एक कुएं को साफ कराने तथा दो हैंडपंपों को गहरा कराने का निर्णय लिया गया। और दूसरा निर्णय क्या लिया गया, जल संवर्धन विकास कार्यक्रम के संबंध में खंड विकास अधिकारी से मिलकर अधिक जानकारी प्राप्त करने का निर्णय लिया गया। तीसरा जो है लिया गया क्या, गरीबी रेखा से नीचे आने वाले परिवारों की सूची में हुई गड़बड़ी को दूर कराने का निर्णय यहाँ पर लिया गया। तो इस प्रकार से आप अपने इस पहले प्रश्न का उत्तर यहाँ पर दे सकते हैं बच्चों। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं यहाँ पर दूसरा प्रश्न है आपका, आपके विचार में ग्राम सभा का क्या महत्व है, क्या आपको लगता है कि सभी लोगों को ग्राम सभा की बैठक में भाग लेना चाहिए, यदि हाँ तो क्यों? उत्तर में लिखेंगे ग्राम सभा गांव के हित में काम करती है। ग्राम सभा की बैठक में ग्राम पंचायत अपनी योजनाओं को लोगों के सामने रखती है या लोगों के सामने लाती है। ग्राम सभा में गांव के लोगों की समस्याओं पर चर्चा होती है और उनका समाधान ढूंढा जाता है। सभी लोगों को ग्राम सभा की बैठक में भाग लेना चाहिए क्योंकि गांव के लोग ही अपनी समस्याओं के बारे में जानते हैं। वे ही उन समस्याओं के विषय में अच्छी तरह बता सकते हैं और इन समस्याओं के हल के लिए अपने सुझाव भी दे सकते हैं। यदि वे ग्राम सभा की बैठक में भाग नहीं लेंगे तो अपनी समस्याएं कैसे बताएंगे और उनका समाधान कैसे होगा। तो इस प्रकार से आप अपना उत्तर लिख सकते हैं बच्चों। दूसरा प्रश्न है ये, उसका उत्तर आप लिखें। अगला है तीसरा प्रश्न बच्चों, अपने क्षेत्र या अपने आसपास के ग्रामीण क्षेत्र में पंचायत द्वारा किए गए किसी एक काम का उदाहरण लीजिए और उसके बारे में निम्नलिखित बातें पता कीजिए। क्या क्या बातें पता करनी है? क्या है यहाँ पर, यह काम क्यों किया गया और क्या है पैसा कहाँ से आया, गह है काम पूरा हुआ या नहीं। तो आपने यहाँ पर जो है इनके उत्तर कैसे लिखने हैं, <coughs> उत्तर लिखेंगे बच्चों। क्या क्या लिखेंगे? गांव में पंचायत ने नालियाँ बनाने का काम किया क्योंकि गांव में गंदा पानी चारों ओर फैला रहता है, जिससे लोगों को आने जाने में परेशानियां होती हैं और गांव में बीमारियां फैलने का खतरा था। ख वाले प्रश्न का उत्तर आप लिख सकते हैं, पैसा निम्नलिखित स्रोतों से आया और कहाँ कहाँ से आया। नंबर एक, घरों एवं बाजारों पर लगाए जाने वाले कर से मिलने वाली राशि से आया और कहाँ से आया बच्चों। दूसरा लिखेंगे, विभिन्न सरकारी विभागों द्वारा चलाई गई योजनाओं की राशि जो जनपद व जिला पंचायत द्वारा आती है। तीसरा लिखेंगे, समुदाय के लिए या समुदाय के काम करने काम के लिए मिलने वाले दान से पैसा आया। ठीक है, तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं। और गए वाले में आप क्या करेंगे, गए वाले का यह काम पूरा हुआ। उत्तर क्या लिखेंगे, यह काम पूरा हुआ। तो इस प्रकार से आप अपने इन तीनों प्रश्नों का क ख ग जो यहाँ पर प्रश्न है देख सकते हैं आप। तीसरे प्रश्न के अंतर्गत पूछे यहाँ पर तीन प्रश्न, क ख और ग, इनका उत्तर आप यहाँ से देख के लिख सकते हैं बच्चों। बात करते हैं चौथा प्रश्न है, ग्राम सभा और ग्राम पंचायत के बीच में क्या फर्क है, यानी कि क्या अंतर है ग्राम सभा और ग्राम पंचायत के बीच में। तो सबसे पहले हेडिंग डालेंगे ग्राम सभा। ग्राम सभा के बारे में लिखेंगे, ग्राम सभा पंचायत के क्षेत्र में रहने वाले सभी वयस्कों की सभा होती है। वह व्यक्ति ग्राम सभा का सदस्य होता है जिसकी आयु 18 वर्ष या उससे अधिक हो, जिसे वोट देने का अधिकार हो, जिसका नाम गांव की मतदाता सूची में हो। ये क्या होती है, ग्राम सभा। बात करते हैं ग्राम पंचायत की, तो ग्राम पंचायत के बारे में हेडिंग से लिखेंगे आप। ग्राम पंचायत लिखें पहले, उसके बाद लिखें ग्राम पंचायत कई वार्डों में बटी होती है। प्रत्येक वार्ड अपना एक प्रतिनिधि चुनता है जिस जिसे वार्ड पंच कहा जाता है। पंचायत क्षेत्र के लोग सरपंच को चुनते हैं। सरपंच कौन होता है? सरपंच पंचायत का मुखिया होता है। वार्ड पंच कौन होता है? वार्ड पंच और सरपंच मिलकर ग्राम पंचायत का गठन करते हैं और इनका जो है पाँच वर्ष के लिए होता है। तो इस प्रकार से आप लिख सकते हैं यहाँ पर ग्राम पंचायत और ग्राम सभा में अंतर, क्या अंतर होता है आप समझ गए होंगे, ग्राम सभा क्या होती है और ग्राम पंचायत। तो आप लिखें। अगला प्रश्न है बच्चों पांचवा, नीचे दी गई खबर को पढ़िए और फिर दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो यहाँ पर आपको एक खबर मिलेगी पांचवें प्रश्न में, आप देख सकते हैं अपनी पाठ्य पुस्तक में। और खबर ये है, ये बात की गई है चौपला। सबसे पहले आप देख सकते हैं चौपला सिरूर सड़क पर एक गांव है निमोन। क्या नाम है गांव का? निमोन। दूसरे गांव की तरफ पिछले कई महीनों से दूसरे गांवों की तरह पिछले कई महीनों से इस गांव में भी पानी की बहुत कमी चल रही है। किस गांव में? निमोन में। गांव वाले अपनी ज़रूरतों के लिए टैंकर पर निर्भर हैं। इस गांव के भगवान महादेव लाड यानी जो 35 वर्ष को सात लोगों ने मिलकर डंडे लोहे की छड़ से बहुत पीटा। इस घटना का पता तब चला जब कुछ लोग बुरी तरह से घायल लाड को इलाज के लिए अस्पताल लेकर आए। पुलिस की रपट में लाड ने लिखवाया कि उस पर हमला तब हुआ जब उसने टैंकर का पानी टंकी में भरने पर जोर दिया था। टंकी निमोन ग्राम पंचायत की जल आपूर्ति योजना के तहत बनाई गई थी ताकि पानी को समान रूप से वितरण हो, पानी का जो है समान रूप से वितरण हो। परंतु लाड को, लाड का आरोप था कि ऊंची जाति के लोग इस बात के खिलाफ थे, वे टैंकर के पानी पर दलित जातियों का अधिकार नहीं मानते थे। और ये खबर कहाँ छपी थी बच्चों? आप ध्यान देंगे, इंडियन एक्सप्रेस की एक खबर है एक मई 2004 की, ठीक है। तो ये क्या थी? एक खबर थी, तो आपने पढ़ ली होगी, आप अपनी पाठ्य पुस्तक से भी पढ़ सकते हैं बच्चों इस खबर को। और उसके बाद यहाँ पर कुछ प्रश्न हैं। भगवान लाड को पीटा क्यों गया था? नंबर एक। दूसरा प्रश्न है, क्या आपको लगता है कि यह एक भेदभाव का मामला है? अगर है तो क्यों? उत्तर में क्या लिखेंगे? उत्तर आप लिखेंगे सबसे पहले क्या का भगवान लाड चाहता था कि टैंकर का पानी टंकी में भरवा दिया जाए ताकि सभी ग्रामवासियों को पानी का समान वितरण हो सके। टंकी निमोन ग्राम पंचायत की जल आपूर्ति के लिए बनाई गई थी, लेकिन ऊंची जाति के लोग पानी का केवल स्वयं उपयोग करना चाहते थे क्योंकि वे टैंकर के पानी पर दलित जातियों का अधिकार नहीं मानते थे। तो आप इस प्रकार से लिख सकते हैं क का उत्तर। और ख का उत्तर क्या लिखेंगे? यह एक भेदभाव का मामला था क्योंकि ऊंची जाति के लोग टैंकर के पानी का उपयोग केवल स्वयं करना चाहते थे, वे टैंकर पर या टैंकर के पानी पर दलित जातियों के अधिकार नहीं मानते थे। यह संविधान द्वारा प्राप्त समानता के अधिकार की अवहेलना है। आपने पढ़ा होगा ना समानता का अधिकार, सभी लोग समान हैं। तो यहाँ पर जो है भेदभाव जो है किया जा रहा था, इसलिए आप इसे यहाँ पर से देख के लिख सकते हैं बच्चों। अपना उत्तर अच्छे से लिखें और याद भी करें। देख रहे हैं ना आप, ये पैराग्राफ पूरा पढ़ सकते हैं आप, पांचवें प्रश्न का है और यहाँ पर आपको उत्तर मिल जाएगा इसका क और ख, ठीक है। उसके बाद छठा प्रश्न है बच्चों, जल संरक्षण और उसके फायदे के विषय में और जानकारी इकट्ठा कीजिए। और क्या करेंगे आप जल संरक्षण के विषय में यहाँ पर लिख सकते हैं आप उत्तर में, पानी की आवश्यकता अनुसार उचित उपयोग करना और पानी को बर्बाद होने से बचाना जल संरक्षण कहलाता है, ठीक है। आई बात समझ में, जल संरक्षण क्या होता है? इसके लिए वर्षा के पानी को संरक्षित किया जाता है ताकि पानी की कमी होने पर संरक्षित पानी का प्रयोग किया जा सके। जल संरक्षण के लिए पेड़ लगाए जाते हैं, नालों पर चेक डैम या छोटे-छोटे बांध बनाए जाते हैं, जलाशय, बावड़ियाँ आदि बनाकर परंपरागत तरीकों को भी अपनाया जाता है ताकि वर्षा के जल को बेकार बहने से रोका जा सके और उसका संरक्षण किया जा सके। संरक्षित जल भूमिगत जल के स्तर को बढ़ाने में सहायता करता है और पानी की कमी के दिनों में उपयोग में लाया जा सकता है। तो कर सकते हैं ना आप भी जल का संरक्षण कर सकते हैं आप अपने आसपास अपने घरों में, ठीक है। बरसात का जल भी आप संरक्षण कर सकते हैं। तो ध्यान दें बच्चों, याद भी करें। इसके साथ ही यहाँ पर इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर समाप्त होते हैं बच्चों।
उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ आए होंगे। आप इन्हें अपनी नोटबुक में लिख सकते हैं, इन्हें याद भी करें बच्चों, अपनी परीक्षा की तैयारियां करें। और इसके साथ ही ध्यान रखें कि यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब अवश्य कर दें, बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको आने वाली प्रत्येक पार्ट की वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।